जय श्री कृष्ण मित्रों। मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं dainik rashifal दिनांक 30 अगस्त 2022 मंगलवार के दिन का। तो आज के dainik rashifal के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान हनुमान जी की कृपा से आज का दिन 12 में से 5 राशियों के लिए बेहद खास रहेगा। इन 5 राशि वालों में आज है मेष, कर्क, कन्या, वृश्चिक और धनु राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशि वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज भाद्रपद मास शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है, मंगलवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत हस्त नक्षत्र से होगी और कन्या राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के सत्तावन मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के छह बज के पैंतालीस मिनट पर होगा। आज राहु काल अपराह्न काल तीन बज के तैंतीस मिनट से आरंभ होकर के सायंकाल पाँच बज के नौ मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा उत्तर दिशा में। तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अतिश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के छप्पन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के सैंतालीस मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज अपनी योजनाओं को पूर्ण रूप से क्रियान्वित कर सकते हैं, तभी यह आपको लाभदायक परिणाम दे पाएगी। नौकरी पेशा जो लोग हैं, कार्यस्थल पर अपने कार्य और कर्तव्य निष्ठा के लिए अपने अधिकारियों से प्रशंसा व सम्मान प्राप्त कर सकेंगे। इतना ही नहीं, कार्यस्थल पर आज आपके प्रस्ताव ज़्यादातर लोग मान सकते हैं। पैसों के मामले में दिलचस्प ऑफर आज आपको मिल सकेंगे। खुद को अपग्रेड करने के लिए वरिष्ठों की सलाह लेना आपके लिए बेहद जरूरी है। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका बादामी रंग है।
बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के समक्ष शुद्ध घी का आटे का दिया जलावें और बूंदी के लड्डुओं का भोग अर्पित करें। यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। वृषभ राशि के लोग आज व्यापार से जुड़ी अपनी महत्वाकांक्षी योजनाएं शुरू कर सकते हैं। अगर आप उच्च अध्ययन या नौकरी आदि के लिए विदेश या दूर जाना चाहते हैं तो आपको निराशा नहीं लगेगी। यदि पैतृक संपत्ति के संबंध में कोई मामला आपका लंबित है तो यह आपके पक्ष में तय हो सकेगा। घर में लोगों का आना जाना रहेगा। कुछ भी गलत देखते हुए उस पर तुरंत प्रतिकार करना आज आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के मंदिर में ऋतु फल का दान करें। यथाशक्ति हनुमान जी के बीज मंत्र ओम हम हनुमते नमः इस मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज प्रयास से ही आपको सफलता प्राप्त होगी। साथ ही आपके प्रयास आज आपको फल प्रदान करेंगे, जिससे आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। आज आप किसी नई जिम्मेदारी या साझेदारी या एसोसिएशन में प्रवेश कर सकते हैं। साथ ही आज आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा और आप कुछ महत्वपूर्ण कनेक्शन स्थापित कर पाएंगे। फूड इंडस्ट्री से जुड़े लोगों के लिए थोड़ी चिंता का दिन आज हो सकता है। नौकरी के क्षेत्र में आपके लिए सब कुछ अनुकूल रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ सत्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को मिश्री का भोग अर्पित करें और पीपल के पत्ते पर श्री राम लिख करके अर्पित करें। यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कर्क राशि के साहित्य, कला, लेखन, संगीत, फिल्मों या खेल जैसे रचनात्मक क्षेत्रों, क्षेत्रों से जुड़े लोगों को अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करने का अवसर मिलेगा। साथ ही आज आपको आकर्षक कोई डील हाथ लग सकती है। कोई नई योजना आपके सामने आज आ सकती है। प्रॉपर्टी से प्रॉपर्टी से अच्छा रिटर्न मिलने की उम्मीद आपको रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है।
शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को चना चिरौंजी का भोग अर्पित करें। यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज कार्यस्थल पर खुद को बहुत ऊर्जावान महसूस करेंगे। व्यापारी वर्ग के लोग आज अपने व्यवहार से ग्राहकों के साथ स्थायी संबंध बनाने में सफल रहेंगे। आप अपनी योग्यता को साबित करने के लिए बेहतर अवसरों का लाभ उठा पाएंगे। अपने लक्ष्य निर्धारित करें और अपनी कोशिशें आरंभ कर दें। कोई पुरानी बिजनेस डील आपको अचानक लाभ प्राप्त करवा सकेगी। नए संपर्क भाग्योदय में काफी सहायक रहेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल भगवान हनुमान जी के समक्ष मिश्री का भोग अर्पित करें। यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज अपने गुप्त शत्रुओं से छोटी मोटी समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। आपको अपने गुप्त शत्रुओं द्वारा बनाई गई कुछ छोटी समस्याओं का सामना ज्यादा ही करना पड़ेगा, इसलिए आज सतर्क रहें। अधिकारियों के साथ व्यवहार करते समय आपको आज सतर्क भी रहना चाहिए, उनका विरोध करने से बचें। आज व्यापार में कोई परिवर्तन आपके द्वारा हो सकता है। पुराने किसी नुकसान की भरपाई आपके द्वारा हो सकती है। सामाजिक जीवन में भागीदारी वैसे आपकी बढ़ेगी। आज आपको भाग्य का साथ सत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दस है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को पंचमेवा का भोग अर्पित करें। यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। व्यापारी वर्ग के लोगों को नए रुझान और नए मार्ग मिलेंगे। उनकी आय में जिससे वृद्धि होगी। आज आपकी वित्तीय स्थिति बहुत ही मजबूत रहेगी और आपको धन संबंधी मामलों में सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। आर्थिक व्यवहारों में लापरवाही बिल्कुल नहीं बरतें। आप शत्रु की कूटनीति के शिकार आज हो सकते हैं, सतर्क रहें। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के समक्ष पान पर श्री राम लिख करके अर्पित करें और मिश्री का भोग अर्पित करें। यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी।
अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। वृश्चिक राशि के लोग आज अपनी योग्यता के अनुरूप पुरस्कार या तरक्की प्राप्त कर सकेंगे। शादी या कोई आयोजन में आपको आज अवसर मिलेगा। यदि आप विदेश यात्रा के बारे में विचार कर रहे हैं या लंबी दूरी की यात्रा का विचार कर रहे हैं तो जल्द ही इस दिशा में कदम आपको उठाना चाहिए। आपका मित्र आपको कोई काम करने के लिए कह सकता है। आप अपने परिवार के साथ पुरानी यादों को ताज़ा भी आज कर सकते हैं। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका सफ़ेद रंग है। सफ़ेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को बूंदी के लड्डुओं का भोग अर्पित करें, बैठ करके श्री हनुमान चालीसा का पाठ करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आपकी लोकप्रियता चरम पर होगी और आप बहुत दूसरों पर प्रभावित प्रभाव डाल पाएंगे। यदि आप अधिकारियों के साथ टकराव से बचे रहेंगे तो आप व्यापारिक क्षेत्र में अच्छी प्रगति कर सकेंगे। आपके दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। अपने खर्चों में कटौती करना आज आपके लिए अति आवश्यक है। आज आपको भाग्य का साथ पिचहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को मिठाई का भोग अर्पित करें, शुद्ध घी का दिया जलावें, यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के लिहाज से आप कुछ पुरानी बीमारियों से प्रभावित हो सकते हैं या आपको कुछ दर्द सहन करना पड़ सकता है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। आज कुछ धन की कमी महसूस कर सकते हैं। राजकीय मामलों में आपको सफलता के योग हैं। कुछ मामलों में आप काफी बहादुरी से काम करेंगे। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन करें, पंचमेवा का भोग अर्पित करें, यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा।
जो लोग प्रतियोगिता में हिस्सा लेने वाले हैं उनके लिए आज मिश्रित परिणाम मिलेंगे। व्यावसायिक कार्यों में कुछ अनावश्यक तनाव उत्पन्न हो सकता है, जिसके कारण आपका मन थोड़ा विचलित हो सकता है। प्रेम करने वालों के लिए समय उपयोगी है। आर्थिक स्थिति में सुधार की आशंका ज्यादा रहेगी। युवाओं को काम की तलाश आज रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को पंचमेवा का भोग अर्पित करें। यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज कई वित्तीय फायदे आपको मिल सकेंगे। आप असीम दौलत के मालिक बन सकते हैं। आय के नए स्रोत बनेंगे। व्यापारी वर्ग के लिए फिलहाल अच्छा समय रहेगा। आज परिणाम आपके पक्ष में रहेंगे। आपकी निजी जिंदगी में सब कुछ उत्तम रहेगा। आपको लाभ के अवसर आसानी से मिल जाएंगे। कई दिनों से अटका हुआ पैसा आपको मिल सकेगा। प्रयत्न आपको अवश्य करना चाहिए। आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के समक्ष शुद्ध घी का आटे का दिया जलावें। मिश्री और मिठाई का भोग अर्पित करें। यथाशक्ति हनुमान जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।